आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप google pay business अकाउंट पे इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन ऑन कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोगों का अकाउंट में बैलेंस होल्ड हो जाते हैं और आप लोग इंस्टेंट सेटलमेंट का ऑप्शन जो है, इंस्टेंट सेटलमेंट का ऑप्शन आप लोग चाहते हैं, बट बहुत सारे लोगों का इंस्टेंट सेटलमेंट का ऑप्शन नहीं मिलता है। ये कैसे आप लोग इंस्टेंट सेटलमेंट करें, मैं आप लोगों को बहुत ईजी तरीके से बताता हूँ। एक है सिस्टमेटिक और एक है सिस्टम में नहीं रहता है, रिक्वेस्ट करके आपको आपका सिस्टम पे लेके आना पड़ता है google pay for business account पे। पहले मैं आपको बताऊंगा तो सिस्टम सिस्टमेटिक जो मैनुअली रहते हैं वो कैसे आप कर सकते हैं। पहले आपको google pay Business ऐप को प्ले स्टोर में जाके लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपका जो google pay Business ऐप है ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऊपर में मिलता है थ्री डॉट, थ्री डॉट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटलमेंट सेटिंग, सेटलमेंट सेटिंग में क्लिक करने के बाद इधर आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंस्टेंट सेटलमेंट और डेली सेटलमेंट, और बहुत सारे लोगों का ऑप्शन मिलता है सेटल टिल एटसेट्रा डेट लिखा रहते हैं इंस्टेंट सेटलमेंट के बदले में। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। जो लोगों का इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन पे क्लिक करके सेव कर दीजिएगा, तो जब आप पेमेंट लेंगे तब आपका एक से दो मिनट के अंदर कंपनी जो है आईएमपीएस करता है आपका अकाउंट पे। एक से दो मिनट लगता है ज्यादातर टाइम, इससे ज्यादा टाइम नहीं लेता है। इसके बाद बहुत सारा अकाउंट पे जो है इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन का जो है नहीं देते हैं, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मैं आपको एक नंबर प्रोवाइड कर रहा हूँ, स्क्रीन में जो नंबर दिखाई दे रहा है इस नंबर पे आप लोगों को कॉल करना है। कॉल करके आपको बताना है जो मेरा इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन प्रोवाइड करिए, नहीं तो मेरा अकाउंट हम यूज नहीं कर पा रहे हैं। उसमें आपको कंप्लेंट रेज करना है। कंप्लेंट रेज करने के बाद वो लोग आपका एक कंप्लेंट नोट करेगा। उसके बाद पांच से दस दिन के अंदर आपका जो इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन है आ जाएगा। इसके बाद भी आप इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन करना चाहते हैं तो आपको पहले google pay Business ऐप को क्लोज कर लीजिए, अगेन ऐप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद पहले रहते हैं व्यू ऑल ट्रांजेक्शन करके एक ऑप्शन, एकदम सामने आप लोग देख पा रहे हैं शायद, उधर व्यू ऑल ऑप्शन पे क्लिक करना है। व्यू ऑल ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटल नाउ करके, ऊपर में रहते हैं settle now. Settle now option पे क्लिक करेंगे तो आपका खाते में जितना भी सारा बैलेंस जमा रहते हैं सब आपका एक साथ अकाउंट में चला जाएगा। इसी तरफ से भी आप इंस्टेंट सेटल करके अपना बैलेंस को अकाउंट में ले सकते हैं। तो ये दोनों प्रोसेस है, दोनों प्रोसेस मैं आप लोगों को बता दिया। इसके बाद जो आप लोगों को नहीं मिल रहा है ऑप्शन उसको भी आप कैसे लेके आएंगे वो भी मैं आप लोगों को बता दिया। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और कोई भी इशू आ रहा है जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।